नमस्कार, जय हिंद। आज हम आए हैं श्रीनगर में बन रहे रेलवे ब्रिज के पास। यह ब्रिज ऋषिकेश से KarnaPrayag Railway Line पर बन रहा है और इसकी खासियत बहुत है। जैसे आप देख सकते हैं ये पुल फाइनल स्टेज में चल रहा है, लेबर यहाँ पर लगी हुई है और इसका काम शुरू 2020 में हुआ, जो कि तकरीबन पूरा होने वाला है। लगभग जनवरी में ये पूरा हो जाएगा काम। और यहाँ के चीफ इंजीनियर साहब से भी हमने पहले बात की थी तो उन्होंने बताया कि इसका काम जल्द से जल्द पूरा हो जाएगा। राही कंपनी इसे बना रही है, उन्हीं के द्वारा यहाँ पर एक ये रोडवे रोड का ब्रिज भी बनाया जा रहा है, जो कि बहुत स्पीड से बनाया गया है। और 2020 में लगभग इन दोनों काम शुरू हुआ, तो अभी ये बनने जा रहे हैं। कोविड में इनकी स्थिति, काम जो है इनका बेसिकली रुक गया था गवर्नमेंट के प्रेशराइज करने के बाद, और गवर्नमेंट इसमें प्राइवेट कंपनियों का भी बड़ा सहयोग रहा, जिन्होंने पूरा काम समय पर कर लिया है। लगभग लगभग ये पुल तैयार है और यह बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। लोकल टूरिज़्म की बात करें या बात करें लोकल बिजनेस के बारे में, दोनों को ही बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। इससे फ़ायदा यूँ होने वाला है क्योंकि यहाँ पर जो आसपास के टूरिज़्म प्लेसेस हैं, चाहे हम मंदिरों की बात करें या फिर जो एडवेंचर प्लेसेस हैं उनकी बात करें, तो बड़ा ही उनके लिए फ़ायदा होने वाला है। यहाँ के से पास टूरिज़्म प्लेसेस एक दो मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे पौड़ी हुआ तो आपका ये यहाँ पर किलकिलेश्वर, कमलेश्वर मंदिर हुए, तो उनसे बहुत ज़्यादा लोकल जो व्यापार है, लोकल जो टूरिज़्म है, उसको बहुत बड़ा एक फ़ायदा मिलने वाला है। तो हम तो यही चाहेंगे कि गवर्नमेंट इस काम को जल्द से जल्दी पूरा करे और उससे ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि इससे सिर्फ ना कि इसके आसपास का टूरिज़्म ही डेवलप होगा, जो आगे के इलाके हैं ऊपर के, जैसे जोशीमठ हुआ, KarnaPrayag हुआ, तो बहुत सारे टूरिज़्म प्लेसेस हैं, उनको बहुत बड़ा एक फ़ायदा मिलने वाला है। क्योंकि रेलवे जब पहुंचेगी वहाँ पर तो वहाँ पर टूरिस्ट जाएंगे, टूरिस्ट सबसे ज़्यादा वहाँ ख़रीदी करेंगे, वहाँ के लोकल बिजनेस को बहुत ज़्यादा इससे बूस्ट मिलने वाला है, इकोनॉमी को बूस्ट होगा। और जितने भी यहाँ पर जो कि प्लेसेस हैं, मतलब लोकल प्लेसेस हैं, उनके जैसे युवक यहाँ से बाहर जाते हैं, दिल्ली काम के लिए जाते हैं या कहीं दूसरी जगहों पे जाते हैं, चाहे चंडीगढ़ हो, चाहे वो जम्मू हो, चाहे वो मुंबई वगैरह हो, चेन्नई हो, तो उनसे वहाँ वो ना जाकर यहीं पर अपना एक लोकल टूरिज़्म के द्वारा अपना एक लोकल बिजनेस खड़ा कर पाएंगे। तो इससे बहुत ज़्यादा एक इकोनॉमी को, लोकल टूरिज़्म को बूस्ट मिलने वाला है। हम तो ये चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी इसका काम पूरा हो और जल्दी से जल्दी रेलवे लाइन बहुत दूर तक पहुंच जाए, पूरे उत्तराखंड की तरफ, मतलब कि जैसे कि जोशीमठ हुआ और इलाके हैं वहाँ पर पहुंच जाए, जिससे कि यहाँ के लोकल टूरिज़्म को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। इसी के साथ हम आपसे अलविदा लेंगे, अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। धन्यवाद।